Welcome to eVidyalaya.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल eVidyalaya पे। मैं अभिषेक स्वागत करता हूं अपने चैनल eVidyalaya पे। आज सोलह जनवरी है और सोलह जनवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं करंट अफेयर के लिए, मैं उन सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करूँगा आप लोगों के साथ। और सभी क्वेश्चन का मैं यहाँ पे फैक्ट और उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सबको मैं यहाँ पे कवर करूँगा। और इस पूरे वीडियो का जो P D F है वो P D F में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके पहले के जितने भी पी डी एफ्स हैं और जितने भी वीडियो हैं आपको सारे के सारे डिटेल्स हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे जो daily current affairs के नाम से है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस कब मनाया गया? सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है चौदह जनवरी, ऑप्शन नंबर सी, चौदह जनवरी। ठीक है, अब बात करते हैं चौदह जनवरी की। ठीक है, तो चौदह जनवरी इसलिए फेमस है क्योंकि सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाया जाता है। और बात होती है सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस की, तो ये क्यों मनाया जाता है? तो इसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि इंडियन आर्मी के जो कमांडर इन चीफ थे, जो कि K M Cariappa, Indian army के commander in chief K M Cariappa, इन्हीं के योगदान को चिन्हित करने के लिए चौदह जनवरी को इनका सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब बात होती है कि चौदह जनवरी को ही क्यों, तो चौदह जनवरी को उनका रिटायरमेंट हुआ था, इस वजह से सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस चौदह जनवरी को मनाया जाता है। अब बात करते हैं जनवरी में कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो जनवरी के इंपॉर्टेंट डेट में चौदह जनवरी भी एक डेट माना गया है। ठीक है, और इसके पहले भी जितने इंपॉर्टेंट डेट है मैं उनका नाम एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूं आप लोगों को। तो चौदह जनवरी के पहले जितने भी डेट हैं, सबसे पहला डेट आता है चार जनवरी का। तो कि चार जनवरी को क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड फ्रैक्स डे। ठीक है, और छः जनवरी को क्या मनाया जाता है? महाराष्ट्र पत्रकार दिवस। ठीक है, नौ जनवरी को क्या मनाया गया था? प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था। बारह जनवरी को क्या मनाया गया था? नेशनल यूथ डे। ठीक है, एक बार और रिवाइज करा देते हैं। चार जनवरी को वर्ल्ड फ्राइस डे, ठीक है, छह जनवरी को महाराष्ट्र पत्रकार दिवस, नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, बारह जनवरी को नेशनल यूथ डे और आज चौदह जनवरी को सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस। ठीक, तो अभी तक के जनवरी में रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डेट थे वो सारे आपको याद होने चाहिए। ठीक है, आप सीक्वेंस वे में याद करेंगे तो आपको याद रहेगा। ठीक है, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में रायसीना डायलॉग का पांचवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? हाल ही में रायसीना डायलॉग का पांचवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? ठीक है, इसका सही आंसर है बी, जो कि नई दिल्ली। ठीक है, नई दिल्ली में रायसीना डायलॉग का पांचवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में परंपरागत तेलुगु अध्ययन उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? तेलुगु अध्ययन का तेलुगु अध्ययन का परंपरागत जो उत्कृष्टता केंद्र है उसका उद्घाटन जो है उसका सही आंसर है सी, जो कि आंध्र प्रदेश। ठीक है, आंध्र प्रदेश में परंपरागत तेलुगु अध्ययन उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश का कैपिटल क्या है? आंध्र प्रदेश का कैपिटल हैदराबाद है, मगर प्रस्तावित जो कैपिटल है वो क्या है? अमरावती। ये बात आपको ध्यान देनी चाहिए। आंध्र प्रदेश का कैपिटल जो है वो हैदराबाद है, मगर प्रस्तावित जो कैपिटल है वो है अमरावती। ठीक है, प्रेजेंट टाइम के चीफ मिनिस्टर कौन है आंध्र प्रदेश के? जगन मोहन रेड्डी। क्या नाम है? जगन मोहन रेड्डी। ठीक है, गवर्नर का क्या नाम है प्रेजेंट टाइम के? विश्वभूषण हरचंद्रन, विश्वभूषण हरचंद्रन। ठीक है, तो ये कुछ टॉपिक्स थे जो कवर हुए हैं इस क्वेश्चन में। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाल ही में किसने स्टैचू ऑफ यूनिटी को आठवां अजूबों के लिस्ट में आठ अजूबों के लिस्ट में शामिल किया है? ठीक है, आठ अजूबों की लिस्ट में स्टैचू ऑफ यूनिटी आप लोगों ने सुना होगा। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है S C O, Shanghai Corporation Organisation, option number D, S C O. तो एस सी ओ ने स्टैचू ऑफ यूनिटी जो अभी अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा उद्घाटित हुआ है और ये गुजरात में है। ठीक है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो कि स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल का मूर्ति बनाया गया है, जिसकी हाइट है, आपको ये चीज़ नोट डाउन करना चाहिए, जिसकी हाइट है एक सौ बयासी मीटर। ठीक है, और मैं आप लोगों से बताऊं कि एस सी ओ क्या चीज़ है। एस सी ओ जो है शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, ये कुछ डिटेल्स और फैक्ट के आधार पे कई सारे चीज़ों का अध्ययन करता है, जिसमें अजूबों के बारे में भी ये बताता है। ठीक है, तो आठ अजूबों में स्टैचू ऑफ यूनिटी को इस इन्होंने रखा है। ठीक है, और शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन कहाँ स्थापित है? शंघाई कॉरपोरेशन और कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन चाइना के बीजिंग शहर में स्थापित है। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना दो हज़ार एक में हुई थी। ठीक है, और प्रेजेंट टाइम के सेक्रेटरी जनरल कौन है एस सी ओ के? तो वाल्मिदिर यूरो, व्लादिमीर यूरो। ठीक है, ये एक रूस के रहने वाले हैं। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में इसरो ने कहाँ जी सैट थर्टी उपग्रह को लॉन्च करने की घोषणा की है? ठीक है, इसरो ने जी सैट थर्टी उपग्रह जो है उसको लॉन्च करने की घोषणा की है, तो इसके ऑप्शन है गुआना, ठीक है, सी ऑप्शन है गुआना। गुआना में इसरो ने अपना जो जी सैट थर्टी उपग्रह है उसको लॉन्च करने के लिए कहा है। ठीक है, अब जी सैट थर्टी उपग्रह का यूज़ कहाँ होता है? तो जी सैट थर्टी उपग्रह का यूज़ कम्युनिकेशन में होता है। ठीक है, जितने भी कम्युनिकेशन के माध्यम हैं तो हमारे देश में इसरो ने जी सैट उपग्रह का निर्माण किया है। ठीक है, अब आपसे बात करें जी सैट के बारे में, तो जी सैट कब बनाया गया था? ठीक है, जी सैट किसके अंदर बनाया गया था? तो जी सैट इसरो के अंदर बनाया गया था। ठीक है, इसरो का फुल फॉर्म क्या हुआ? इसरो का full form Indian Space Research Organisation. क्या हुआ? Indian space research organisation. इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि उसके चेयरपर्सन का क्या, प्रेजेंट टाइम के चेयरपर्सन का क्या नाम है? के सिवन, के सिवन। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स जो कवर हो सकते थे इस क्वेश्चन में कवर हमने किए। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाल ही में किस देश का जहाज इचिगो चेन्नई पहुंचा है? हाल ही में किस देश का जहाज इचिगो चेन्नई पहुंचा है? ठीक है, इसका सही ऑप्शन है जापान। ठीक है, बी ऑप्शन जापान। ठीक है, मैं आप लोगों से बता दूं कि इचिगो जो है एक जहाज है, पानी का जहाज है। ठीक है, और यह जापान का है। ठीक है, जापान कोस्ट गार्ड का यह जहाज है। ठीक, और सद्भावना यात्रा पर यह निकला है, पाँच दिन के सद्भावना यात्रा पर यह निकला है, तो यह चेन्नई पे पहुंचा है। ठीक है, और भारतीय नौसेना के साथ शस्त्र अभ्यास सहयोग में इसका पार्टिसिपेशन होना है। ठीक है, भारतीय नौसेना के साथ शस्त्र अभ्यास में इसका पार्टिसिपेशन होना है। तो ये सारे जी चीज़ें डिटेल्स थी, आपको ध्यान में रखनी चाहिए। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में किसने भारतीय नौसेना के लिए विशेष श्रेणी का डीजल तैयार किया है? विशेष श्रेणी का डीजल। ठीक है, तो डीजल के यहाँ पे जितने भी कॉरपोरेशन हैं यहाँ पे उसके नाम दिए हुए हैं, उसका सही ऑप्शन है ए आई ओ सी एल। आई ओ सी एल का फुल फॉर्म क्या है? Indian Oil Corporation Limited, Indian Oil Corporation Limited. ठीक है, तो आई ओ सी एल ने नाटो ग्रेड का नाटो ग्रेड का स्पेशल डीजल क्रिएट किया है। ठीक है, भारतीय नौसेना के लिए। ठीक है, इसकी उपयोगिता के लिए इसके कुछ विशेष टिप्पणियां इस पे मैं कर सकता हूं, जैसे इसके कुछ स्पेशल इफेक्ट हैं, जैसे क्या क्या, यह हाई केज है, ठीक है, हाई केज है और हाई स्पीड डीजल है। ठीक है, हाई स्पीड डीजल है और इसका कोड है I am पाँच सौ बारह, I am पाँच सौ बारह। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में मलेशिया मास्टर्स दो हज़ार बीस का खिताब किसने जीता है? मलेशिया मास्टर्स दो हज़ार बीस का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है केंटो मोमोटा, केंटो मोमोटा। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में आरबीआई ने किसे नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया है? Deputy governor of R B I अभी नए नए नियुक्त हुए हैं। ठीक है, उनका नाम है Michael Debabrata Patra, option number C, Michael Debabrata Patra. ठीक है, अब बात होती है आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और प्रेजेंट टाइम के आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो प्रेजेंट टाइम के आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। ठीक है, और इन्हीं क्वेश्चंस में एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन के निकलता है वो कि शक्तिकांत दास कौन सेवें नंबर पे, कितनेवें नंबर पे इनका गवर्नर पद आता है? तो पच्चीसवें नंबर के ये गवर्नर पद हैं इनका, शक्तिकांत दास का पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं आरबीआई के। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप नोट कर लीजिए इसको। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन कहता है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश को मुद्रा मैनिपुलेटर की सूची से हटाया है? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पे आप ध्यान देने लायक है। मुद्रा मैनिपुलेटर बताता हूं अभी क्या होता है ये। इसका सही ऑप्शन है बी, चीन। अमेरिका ने चीन को मुद्रा मैनिपुलेटर की सूची से हटा दिया है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे समझ में आता है कि मुद्रा मैनिपुलेटर क्या होता है। मुद्रा से आप समझ सकते हैं पैसे का लेन देन जो भी, ठीक है, ट्रांजैक्शन ऑफ मनी। ठीक, अब मैनिपुलेटर का क्या काम होता है? मैनिपुलेटर का काम होता है मुद्रा में हेरा फेरी। ठीक है, मैनिपुलेट करना मतलब हेरा फेरी करना। ठीक, तो यहाँ पे अभी हाल ही में अगस्त दो हज़ार उन्नीस को अमेरिका ने चीन को यहाँ इसमें मुद्रा मैनिपुलेटर की श्रेणी में रखा था और इसमें चीन ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे हेरा फेरी करने की वजह से अमेरिका ने इसको मुद्रा मैनिपुलेटर की सूची से हटा दिया है। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस थे दो हज़ार बीस के सोलह तारीख सोलह जनवरी का। ठीक है, आप इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बन सकते थे मैंने डिस्कस किया है और आपके लिए मैं क्वेश्चंस यहाँ पे देते जाता हूँ। और बात करते हैं पिछले क्वेश्चन के बारे में, यानी पिछले वीडियो में मैंने जो क्वेश्चन आपको दिया था उसका सही उत्तर बताने के लिए, तो इसका सही ऑप्शन यहाँ पे यह है कि हाल ही में नेशनल बुक ट्रस्ट का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है बी, युवराज मलिक को। ठीक है, और इसका ज़्यादा डिटेल देखने के लिए हमारे पिछले वीडियो को जाके देखें, सारी डिटेल इस पर डिस्कस हुई है। ठीक है, और बात करते हैं आप लोगों के क्वेश्चन के बारे में, तो आप लोगों को मैं जाते जाते एक क्वेश्चन देते जा रहा हूं जिसको आप आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन यह है, हाल ही में तुर्की और किस देश ने मिलकर तुर्की स्ट्रीम पाइपलाइन की शुरुआत की है? तो ऑप्शंस आपके पास नीचे दिए हुए हैं, सही ऑप्शंस हमें कमेंट करके बताएं। और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों को आप बताएं यहाँ पे कि हमें कमेंट करके ये भी बताएं कि हमें जो वीडियो है उसमें और क्या आपको डिटेल चाहिए, और अपने दोस्तों को भी बताएं कि हम हम जो है daily current affairs का सारा टॉपिक कवर करते हैं। सारे daily current affair के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं हम यहाँ पे पीडीएफ के फॉर्मेट में आपको देते हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।